हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sunil shorthand में। तो हम लोग आज biharcivilcourt का dictation लिखेंगे, जो कि सोलहवीं लोकसभा वाद विवाद है। dictation का स्पीड सत्तर WPM है। तो dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकेंड बाद, तब तक के लिए आप तैयार रहें। स्टार्ट। लेकिन वहाँ पुरातत्व विभाग के इस कानून के कारण कोई भी अपने घर को ठीक नहीं करवा सकता है। ऐसी कठिनाइयाँ भी वहाँ पर मौजूद है। यह कहना है कि पिछला कानून ठीक था, लेकिन कम से कम मैं तो इस बात को नहीं मानता हूँ और इस बात पर सरकार को बधाई दूंगा। अभी और भी बहुत सी बातें हैं जो आपके ध्यान में आनी चाहिए और उसमें सुधार की आवश्यकता है। यदि आपने डायरेक्टर जनरल को दिए गए अधिकार की बजाय किसी अन्य को प्राधिकृत किया है तो मैं आपको ज़रूर बधाई दूंगा, क्योंकि सभापति महोदय, मैं आपको दो गांवों के नाम बताना चाहता हूँ। एक गांव का नाम धोनी है और दूसरे गांव का नाम बंसीपुर है। इन गांवों में छठी और सातवीं शताब्दी के अवशेष मिले थे। इन गांवों में अब कुछ नहीं बचा है। देश की आज़ादी के इतने लंबे समय के बाद भी नहीं इन गांवों को चिन्हित किया जा सका और न ही बचाया जा सका। वहाँ राज्य सरकार ने रानी दमयंती के नाम पर एक संग्रहालय बनवाया था। वहाँ आज की तारीख में एक सौ सड़सठ मूर्तियाँ हैं। सात मंदिरों के संकुल होने के बावजूद भी कभी उन मूर्तियों का आइडेंटिफिकेशन नहीं हो सका।
क्या वह उस कानून की असफलता नहीं है? सभापति महोदय, मेरे यहाँ कुंडलपुर स्थान है, वहाँ रुक्मणी देवी की एक मूर्ति थी जो आज से दस साल पहले चोरी हो गई थी। वह राजस्थान में पकड़ी गई। आज वह मूर्ति विदिशा के ग्यारसपुर म्यूजियम में रखी हुई है। ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी की वह मूर्ति आज तक सुरक्षा एवं अन्य कारणों से अपने स्थान दमोह नहीं पहुँच पाई। आज इस कानून पर हम चर्चा कर रहे हैं। इसके दो प्रकार हैं। सब के अपने अपने अनुभव होते हैं। सभापति महोदय, मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि बुंदेलखंड में छोटे प्राचीन स्थान हो सकते हैं। वहाँ पर जो लड़ाइयाँ लड़ी गई थी, आज वहाँ उनका कोई अस्तित्व नहीं बचा है। वहाँ जो अस्तित्व बचे हैं वे छोटे स्थान के लिए हो सकते हैं। किसी एक स्थान पर ही उनका उपयोग हो सकता है। माननीय सभापति, अब आप कंक्लूड कीजिए। समाप्त।